फीड में Karan Kundra ने निशांत भट्ट को बताई आखिरकार बिग बॉस के घर में क्यों है करण इतने परेशान। लगातार 20 दिनों से पूरी नहीं हुई है उनकी नींद। क्या है उनकी परेशानी की वजह? चलिए इस बात का हुआ है खुलासा। नमस्कार, मैं स्निग्धा, स्वागत करती हूँ आप सभी का हमारे चैनल पर। Well guys, Karan Kundra basically Bigg Boss के घर में फाइनली 20 दिन होने को हैं। अब ऐसे में 19-20 दिन तक Karan Kundra लगातार सिर्फ 4 से 5 घंटे की नींद ही ले पाए हैं अच्छे से, और वो काफ़ी परेशान हैं। और इस बात का जिक्र लाइव फीड के दौरान हमने देखा कि करण निशांत से करते हुए नजर आए हैं। हालांकि निशांत को करण काफ़ी अच्छा दोस्त मानते हैं और उनसे हर बातें डिस्कस करते हैं, लेकिन निशांत भट्ट आखिरकार कहीं ना कहीं उनको कब बैक स्टैप कर देंगे कुछ पता नहीं, क्योंकि अभी फ़िलहाल अगर नॉमिनेशन की बात थी तो निशांत ने सीधे तौर पर Karan Kundra को नॉमिनेट कर दिया, जो कहीं ना कहीं करण को काफ़ी बुरा भी लगा और निशांत और करण के रिश्ते में दरार भी आई इस बात को लेकर, कहीं ना कहीं एक डाउटफुल हुआ करण निशांत को लेकर। लेकिन अब फिर भी करण जो है वो बातें करते हुए, डिस्कस करते हुए नज़र आ रहे हैं कि वो लगातार काफ़ी परेशान हैं। जब से वो गेम शो में आए हैं तब से वो गेम को लेकर, तब से वो प्लान्स बना रहे हैं, वो बॉस कहला रहे हैं, वो मास्टरमाइंड कहला रहे हैं। हालांकि फराह खान भी आई थी तो उन्होंने रैंकिंग में नंबर वन पोजीशन पर उन्हें रैंक दिया था और Karan Kundra के फैंस भी बाहर उन्हें लगातार सपोर्ट करते हैं और वाकई Karan Kundra के फैंस का ये जो बोलबाला है वो देखने को मिल रही है, जिसकी वजह से करण छाए हुए हैं सोशल मीडिया से लेकर हर प्लेटफॉर्म पर। हालांकि करण की एंट्री से पहले ही Karan Kundra छाए हुए थे और अब एंट्री के बाद तो करण की गेम स्ट्रैटेजीज को देखकर फैंस और भी ज़्यादा इंप्रेस हो गए हैं। तो फिलहाल Karan Kundra तो निशांत भट्ट को प्रॉपर बता रहे हैं अपनी परेशानियाँ, लेकिन इन परेशानियों का क्या कब फायदा उठा लेंगे निशांत भट्ट ये कोई नहीं जानता। सो वेल, क्या कहना चाहेंगे आप Karan Kundra को लेकर? आप हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Karan Kundra की गेम स्ट्रैटेजीज कितनी पसंद आ रही है ये भी ज़रूर बताएं। तमाम बॉलीवुड और टीवी दुनिया से जुड़ी हर एक खबरों के लिए देखते रहिए हमारा चैनल।